आज हम बनाएँगे एकदम हलवाई के टेस्ट वाला लौकी का रायता, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप किसी भी खाने के साथ एंजॉय कर सकते हैं। वैसे तो आप बूंदी के रायते बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन मेरे तरीके से इस लौकी की रायता की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इस रायता को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लौकी लिया है, जिसे अच्छे से छील कर इसे धो लिया है। अब हमें इसे यहाँ ग्रेट करना है। तो किसी भी ग्रेटर की मदद से हम इसे अच्छे से घिस लेंगे। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ वाले हिस्से से इसे ग्रेट किया है। आप चाहे तो थोड़ा इससे मोटे वाले हिस्से से भी ग्रेट कर सकते हैं। और रायता बनाने के लिए लौकी जो आप लें, उसमें कोशिश करें ज़्यादा बीज ना हो। अगर जिस लौकी में बीज हो तो आप बीज निकाल करके इसे अच्छे से घिस लें। तो देखिए, बस कुछ ही मिनटों में ये लौकी अच्छे से घिस चुकी है। अब आप देख सकते हैं ये इसके एकदम लच्छेदार, एकदम अच्छे से ये ग्रेट हुए हैं। तो अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो एक कढ़ाई या फिर किसी भी बर्तन में हम एक कप पानी डालेंगे और सारे घिसे हुए लौकी को इसमें डाल करके इसे हम अच्छे से पकाएँगे। तो देखिए, सभी को डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से चला लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से ऐसे अच्छे से मिला लेंगे पानी में और इसे ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पहले पकाएँगे। और जब पाँच मिनट हो जाए तो इसे हम चेक करेंगे। ये देखिए, इसमें काफ़ी अच्छा सा बॉयल आ चुका है। तो अब पाँच मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटा करके चेक करेंगे। ये देखिए, अभी ये बिल्कुल पका नहीं है तो इसे हम चला लेंगे और फिर से ढक करके इसे हम दस मिनट के लिए पकाएँगे, या फिर तब तक जब तक इसका पानी सूख ना जाए और ये अच्छे से पक ना जाए। ये रायता बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है, तो मेरे तरीके से एक बार आप ज़रूर से बनाएं। ये देखिए, यहाँ पे पूरे मुझे दस मिनट हो चुके हैं। अब मैंने ढक्कन को हटाया है और आप देख सकते हैं इसका सारा पानी सूख चुका है। अभी अच्छे से पक गया है, तो अब इसे हम ठंडा होने देंगे। अब ठंडा होने के बाद हम इसे एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसकी सारी इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एक कप दही लेंगे। अगर आपको रायते में दही ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा क्वांटिटी भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एकदम दही को अच्छे से फेंट लिया था और एक कप मैंने दही लिया है। अब साथ ही हम एक बड़ी चम्मच घिसा हुआ अदरक लेंगे। आप चाहे तो बारीक काट के भी ले सकते हैं। और फिर तीन हरी मिर्च को ऐसे बारीक काट करके डालेंगे।
और साथ ही यहाँ पे एक बड़ी चम्मच हम राई डालेंगे, जिसे मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। ये आप देख सकते हैं एकदम जो छोटी वाली राई होती है उसके मैंने पाउडर को बना करके एक बड़ी चम्मच डाला है। और साथ ही हम एक बड़ी चम्मच हम सरसों का तेल लेंगे। सरसों का तेल डालने से फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है, तो आप ज़रूर से डालें। और साथ ही स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, तो मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच नमक डाला है। और सभी चीज़ों को डाल करके हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद ये रायता पूरे तरीके से सर्व करने के लिए रेडी है। इसे आप किसी भी खाने के साथ सर्व कर सकते हैं। रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और ख़ास करके बिहार में ये Lauki Ka raita ये किसी भी शादी और पार्टी में इसे ज़रूर बनाया जाता है। ये एकदम हलवाई स्टाइल रेसिपी है। आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करें, ये आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं हम एक न्यू रेसिपी के साथ न्यू वीडियो में।